नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि अगर आप फेसबुक यूजर हैं, फेसबुक आप चला रहे हैं तो फेसबुक पर अगर कोई भी स्टोरी अगर आप अपलोड करते हैं और स्टोरी की क्वालिटी आपको सही नहीं मिल रही है तो इस वीडियो में आपको यही बताऊंगा कि कैसे आप फेसबुक पर स्टोरी आप हाई क्वालिटी में अपलोड कर सकते हैं। तो बिना कुछ देरी के चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं how to upload high quality photos and videos on Facebook story. दोस्तों आजकल देखा जा रहा है Facebook Story Quality Problem बहुत आ रही है। तो ऐसे में प्रॉब्लम क्या आती है, स्टोरी आपका कोई देखता नहीं अगर क्वालिटी अच्छी नहीं रहती है तो। बट इस वीडियो में आपको बताऊंगा जिसे फॉलो करके आप बहुत ही आसानी से फेसबुक स्टोरी की क्वालिटी आप इंप्रूव कर सकते हैं। वीडियो में बने रहिए, मैं पूरी जानकारी आपको देने वाला हूं। वीडियो में नए हैं मेरे चैनल पे, आप अगर नए हैं तो मेरे चैनल Pandey Hacks को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर दें। तो फेसबुक सबसे पहले तो सबसे पहले आपको प्ले स्टोर पर जाकर फेसबुक अपडेट कर लेना है। फेसबुक आपका अपडेटेड होना चाहिए। अपडेट कर लेने के बाद फेसबुक आपको ओपन कर लेना है। ओपन करेंगे तो आपको क्या करना है, अपने प्रोफाइल फोटो पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपको नीचे जाना है और यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा सेटिंग्स एंड प्राइवेसी का। सेटिंग्स एंड प्राइवेसी, प्राइवेसी पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करोगे यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा मोबाइल डेटा यूजेज या सेलुलर डेटा यूजेज का, इस पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करोगे ऐसा इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा और यहाँ पर आपको देखिए वीडियो क्वालिटी में आपको ये बाय डिफ़ॉल्ट डेटा सेवर पे है, आपको इसे ऑप्टिमाइज पे क्लिक कर देना है। ऑप्टिमाइज पे क्लिक करोगे आप तो यहाँ पर देखिए बोल रहा है adjust video to network condition. Network condition अगर आपका अच्छा रहेगा तो बहुत ही अच्छी क्वालिटी में वीडियो आपका अपलोड होगा। अगर नहीं भी है तो अगर आप ऑप्टिमाइज पे क्लिक करेंगे तो बहुत ही अच्छी क्वालिटी में आपका वीडियो अपलोड होगा। ये छोटी सी सेटिंग थी जो मैंने आपको बताई, इसे फॉलो करके आप फेसबुक पर इस, कोई भी स्टोरी अगर आप लोग अपलोड कर रहे हैं तो स्टोरी आपकी हाई क्वालिटी में रहने वाली है। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और मेरे चैनल Pandey Hacks को सब्सक्राइब करें। Thank you so much दोस्तों।